अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, अगर आपके पास भी हर किस्म के बर्ड्स हैं और आप उनसे अच्छी ब्रीडिंग लेना चाहते हैं तो ये वीडियो सिर्फ और सिर्फ आपके लिए है। मेरे पास वो पेयर जो तीन से चार महीने से ब्रीड नहीं कर रहे थे, मैंने उनसे ये फार्मूला इस्तेमाल करवाया और माशाल्लाह बर्ड्स ने अंडे देना शुरू कर दिए और तमाम के तमाम अंडे फर्टाइल भी थे। तो आपके पास Budgies हों, Lovebirds हों, कॉकटेल हों, चाहे बड़े बर्ड्स हों, आपने वीडियो को आखिर तक ज़रूर सुनना है। तो स्टार्ट कर लेते हैं आज की वीडियो। तो दोस्तों, ये चीज़ हंड्रेड परसेंट काम करेगी आपके बर्ड्स की अंडों की क्वांटिटी बढ़ाने के लिए, बर्ड्स को हीट पर लाने के लिए और ख़ास तौर पर अंडों में से ज़्यादा क्वांटिटी में बच्चों के लिए। और आपके बर्ड्स में दो से तीन चीज़ों का होना बहुत ज़रूरी है। नंबर वन पर आपके बर्ड्स की ब्रीडिंग एज पूरी हो, यानी Budgies पाँच से सात महीने के हों, Lovebirds दस से बारह महीने के और कॉकटेल की एज एक साल से ऊपर हो और बड़े बर्ड्स की एज चेक करके। और अगर आप उनका पेयर बना लेंगे तो हंड्रेड परसेंट आपके बर्ड्स ब्रीडिंग करेंगे। सेकंड नंबर पे आपके बर्ड्स का जेंडर कंफर्म हो, यानी प्रॉपर मेल और फीमेल अगर आपके पास होंगे तभी आपके बर्ड्स ब्रीडिंग करेंगे। और साथ ही साथ आपने बर्ड्स को प्राइवेसी लाजमी देनी है, यानी कि बर्ड्स को तंग नहीं करना, डिस्टर्ब नहीं करना, बार बार उन्हें देखना नहीं है और ये चीज़ इस्तेमाल करवानी है जो अभी मैं आपके साथ शेयर करूँगा, तो इससे भी अच्छी ब्रीडिंग आपके पास आएगी। तो दोस्तों, अगर हम इसके फ़ायदे की बात करें तो नंबर वन पर आपके बर्ड्स को विटामिन के मिलेगा। और अगर आपके बर्ड्स में ब्लड सर्कुलेशन वीक होती है, जो बर्ड्स में खून की कमी होती है, तो इससे आसानी से पूरी हो जाएगी। सेकंड नंबर पे आपके बर्ड्स को कैल्शियम मिलेगा, जिससे बर्ड्स ज़्यादा क्वांटिटी में अंडे देंगे और अंडे जब आपके पास ज़्यादा आएंगे तो तभी आपके पास ब्रीडिंग इंक्रीज़ हो सकती है। नंबर तीन पे आपके बर्ड्स की डाइजेशन इंप्रूव होगी। जो भी ग़िज़ा आप बर्ड्स को देंगे वो आपके बर्ड्स पर असर करेगी और परिंदा अच्छी और हेल्दी ब्रीडिंग करेगा। सबसे लास्ट में सबसे इंपॉर्टेंट पॉइंट क्या आपके बर्ड्स की फर्टिलिटी काफ़ी हद तक बढ़ जाएगी, यानी जिनके बर्ड्स अंडे देते हैं लेकिन बच्चे नहीं निकलते, वो इसको एक बार इस्तेमाल करें तो ये मसला आपका हल हो जाएगा। तो दोस्तों, मैं बहुत ही बेसिक चीज़ के बारे में बात कर रहा हूँ, लेकिन इसका तरीके इस्तेमाल बहुत ही मुख्तलिफ है। तो आपने तरीके इस्तेमाल लाजमी सुनना है और ये ज़रूर जानना है कि किन बर्ड्स को आप ये दे सकते हैं और किन बर्ड्स को आपने ये इस्तेमाल नहीं करवाना है। तो मैं बात कर रहा हूँ मेथी के बारे में, जो आपको इस मौसम में आसानी से मिल जाएगी और आपके बर्ड्स के लिए बहुत ही बेहतरीन है। तरीके इस्तेमाल मैं आपको आगे बताता हूँ, लेकिन अगर आपके पास टेम्परेचर ज़्यादा है तो आप इसके साथ धनिया ऐड कर लें, वरना डायरेक्ट मेथी अगर आप बर्ड्स को यूज़ करवाएंगे तो आपके बर्ड्स अच्छी ब्रीडिंग करेंगे, क्योंकि इससे आपके बर्ड्स को काफ़ी बेनिफिट मिलता है। बर्ड्स ब्रीडिंग मोड पर आता है और ज़्यादा अंडे और बच्चे आपके पास आते हैं। अगर आपको मैं तरीके इस्तेमाल बता दूं तो आपने उसको लाजमी फॉलो करना है, तभी आपके पास अच्छी ब्रीडिंग आएगी। तो आपने करना क्या है कि कुछ क्वांटिटी में आपने मेथी के पत्ते लेने हैं और उनको आपने अच्छे से सुखा लेना है। ड्राई करने के बाद आप इनका पाउडर बना के अपने पास रख लेंगे और जब कभी अपने बर्ड्स को आप सॉफ्ट फूड देंगे उसके ऊपर इसका पाउडर डाल देंगे। क्वांटिटी कितनी डालनी है और हफ्ते में कितनी बार इस्तेमाल करवाना है उसको जानने से पहले मैं आपको ये बताता हूँ कि किन बर्ड्स को आपने यूज़ करवाना है और किन बर्ड्स को यूज़ नहीं करवाना।
नंबर वन पर जिन बर्ड्स के बच्चे निकल आएँ उनको आपने मेथी का इस्तेमाल नहीं करवाना, वरना वो बच्चों को बाहर गिरा देंगे और दोबारा आपका पेयर ब्रीडिंग पर आ जाएगा। सेकंड नंबर पर जो बर्ड्स बीमार हों आप उनको भी इस्तेमाल ना करवाएं और जिन बर्ड्स को मोशन लगे हों आपने उनको भी बिल्कुल नहीं देना, क्योंकि मेथी थोड़ी सी गर्म होती है, बर्ड्स को ब्रीडिंग मोड पर लाती है, तो आपने कुछ चीज़ों का ध्यान करके अपने बर्ड्स को यूज़ करवाना है। बाकी budgies, lovebirds, cockatiel, finches, raw ringneck तमाम बर्ड्स को दे सकते हैं। बर्ड्स काफ़ी शौक से इसको खाएंगे। तो आपने करना क्या है कि पाँच ग्राम मेथी हाफ के जी सौ फुट के ऊपर आपने बर्ड्स को डालकर देनी है और हफ्ते में एक बार आपने बर्ड्स को इस्तेमाल करवानी है। इससे आपके बर्ड्स की फर्टिलिटी इंप्रूव होगी और आपके बर्ड्स की ब्रीडिंग इंप्रूव होगी। और एक जो इसका एक और पॉइंट है, अगर आपके पास Love Birds होंगे तो वो इसको एज अ नेस्टिंग यूज़ करेंगे और नेस्टिंग मटेरियल के तौर पर भी आपके बर्ड्स के लिए बहुत ही ज़बरदस्त है। मैं अपने बर्ड्स को मटकी और बॉक्स लगा चुका हूँ, आप भी अपने बर्ड्स को बॉक्स और मटकी लगा दें। तो दोस्तों अगर आपके बर्ड्स ताज़ा मेथी खा लें तो अच्छा होगा, वरना आप पाउडर बना के रख लें और जो सो फूड आपके बर्ड्स को पसंद हो इस पर डालकर अपने बर्ड्स को दें और हफ्ते में एक बार देनी है, तो इससे आपके बर्ड्स अच्छी ब्रीडिंग करेंगे और तमाम अंडों से बच्चे भी निकलेंगे। तो दोस्तों ये थी आज की वीडियो। काइंडली मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और लाइक कमेंट लाजमी कीजिएगा। तो फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। अल्लाह हाफिज़।